कई बार ऐसा होता है कि हमारा कुछ important data जो है वो delete हो जाता है हमारे computer से, hard drive से, pen drive से या memory card से ये हमारे गलती से भी delete हो सकता है अगर वो file corrupt हो गया है तब भी आपको उसे format करना पड़ सकता है बट अगर उस file में से आपका कोई important data है तो फिर आप उसे वापस recover करना चाहते हो बट क्या ये possible है तो अगर हां तो किस case में data recover हो सकता है और कितना data recover हो सकता है तो इस वीडियो में मैं इनी topic से बारे में बात करने वाला हूँ and ultimately मैं आपको recover करके दिखाऊंगा so without wasting much time so let's start this video so yes data recover करना बिल्कुल possible है but so अगर आप data recover करने वाले हो तो data recovery के पहले आपको कुछ बातों का खयाल रखना पड़ेगा वरना maybe आपका data recover करने में problem हो सकता है या फिर आपका data नहीं भी recover हो सकता है so most important point यह है कि कभी भी अगर आपका data गलती से delete हो जाता है या format हो जाता है तो on spot आप उस computer या उस pen drive को use करना बंद कर दो and use करने से मेरा मतलब है कि उसमें आप कुछ भी write मत करो that means अगर आपका pen drive से कोई भी data delete हो गया है तो कोई भी दूसरे data को pen drive में मत डालो recover करने से पहले अगर आपका data हाल फिल हाल में delete हुआ है या format हुआ है तो उसका recover होने का chances आपका बहुत जादा high होता है most of the cases में आप उसे आराम से recover कर लोगे but अगर आपका data delete हुए हुए काफी time हो जाएगा या फिर अगर आप delete करने के बाद उस drive को उस pen drive को या किसी भी चीज को आप अगर constantly use करते रहोगे तो बहुत ही chances घड जाता है recover होने का and most of the cases में maybe आपका data फिर recover ना हो पाए पर wait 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 मैं इसका reason बता देता हूँ ऐसा क्यों तो अगर आपका कोई भी data आपके hard drive pen drive या किसी भी चीज से delete होता है तो actually में वो data आपका delete नहीं होता है आप अगर किसी भी चीज को format करते हो या delete करते हो तो उसके उपर बस एक layer चड़ जाता है and वो data आपका फिर भी वहीं पे store रहता है इसका मतलब यह है कि अगर आप उसमें दूसरा data डालना चाहो तो आप definitely उसमें data डाल सकते हो वो आपको pen drive या hard drive आपको खाली ही सो करेगा but data अभी भी वहाँ पर available है पर सिर्फ तब तक जब तक कि आप उसमें कोई दूसरा data डाल दोगे आपका पिछला data जो है वो overwrite हो जाता है तो जैसे ही आपका data overwrite हो गया उसके बाद वो recover करना nearly impossible हो जाता है so second point आता है कि कुछ ऐसे methods हैं जिसके कारण आपका pen drive या hard drive को recover नहीं किया जा सकता है मतलब कोई-कोई ऐसे method available हैं जिसके कारण आप चाहो तब भी आप data को recover नहीं कर सकते हो and third case यह है कि अगर आपका कोई भी device अगर physically damage हो गया है तब उसमें data आपका कोई जरूरी नहीं है कि आप total recover कर पाओगे maybe वो data आपका partially recover हो सकता है या और भी अलग methods होते हैं recover करने के so अब बात आती है कि आपका कितना data recover हो सकता है so इसे check करने के लिए आपको कोई भी data recovery software को use करना पड़ेगा उसी data recovery software में आप पहले अपने drive को scan करोगे तब आपको पता चलेगा कि कौन-कौन सा data है जो कि आप अभी भी recover कर सकते हो और कौन-कौन सा ऐसा data है जो कि आपका overwrite हो चुका है किसी और data से तो जो आपका overwrite नहीं हुआ है वो सारे data को आप recover कर सकते हो so वैसे market में बहुत सारे ऐसे data recovery software है but इस वीडियो में जो software मैं use करने जा रहा हूँ वो है wondershare का recovery but before that इसके पहले कि आप पूछो कि यह software free है या paid है so yes यह software paid है guys but इसका एक reason है कि market में जितने भी software available है जो कि आपका free में data recover करता है वो software बिल्कुल भी effective नहीं होता है almost most of the cases में उस software से आपका data recover नहीं होता है तो data recover एक dedicated चीज है तो उसके लिए जितने भी software आते हैं almost सारे के सारे paid है software तो paid है but actually यह payment आपको software use करने के लिए नहीं करना है इस payment को आपको करना है अगर आप data recover करना चाहते हो तो अगर आपको उसे download करना है तो आप उसको website से download कर सकते हो आप अपने computer को, laptop को, pen drive को किसी भी चीज़ को scan भी कर सकते हो और preview भी कर सकते हो कि कौन-कौन सा data आपका recover हो सकता है और कौन सा नहीं हो सकता है अगर आपको दिखाई देता है कि जो data आप recover करना चाहते हो वो available है तब जाकर आप उसको payment करो and उसके बाद आप उसको buy करो and आप recover कर सकते हो otherwise अगर आपको data नहीं मिलता है जो आपको recover करना है तो आपको कोई buy करने की जरूरत नहीं है and साथ ही अगर आप चाहो तो इस software में आपको 100MB data free में recover करने का option मिल जाता है तो आप चाहो तो 100MB तक free में recover कर सकते हो and I know 100MB बहुत जादा नहीं होता है but अगर आपके पास कोई बहुत important documents है या कुछ photos है तो आप चाहो तो उसे at least recover कर सकते हो free of cost उसके लिए आपको कुछ भी extra pain नहीं करना है and अगर आपको बहुत सारा file को recover करना है unlimited GB recover करना है तो उस case में फिर आपको paid software buy करना पड़ेगा so ये recovery software one of the best software है in market and इस recovery software को मैं इसलिए यूज़ करना हूँ because इसका जो price है वो as comparatively to other software थोड़ा कम है so ये है website recovery software का so ये software आप देख सकते हो windows के लिए भी available है and yes guys इस website का link मैं नीचे description में डाल दूँगा तो अगर आपको click करके देखना है तो आप click करके देख सकते हो so ये आपका mac windows दोनों के लिए available है and आपको यहाँ पर नीचे और भी कुछ information देखने को मिले है जैसे ये software आपका thousand plus files पे काम कर सकता है मतलब अलग-अलग जो file type होता है उस पे ये work कर सकता है इससे आप किसी भी तरह का storage media को recover कर सकते हो जैसा कि मैंने आपको बताया चाहे वो computer का hard drive हो pen drive, memory card, external hard drive आपका कुछ भी आप इससे recover कर सकतो including your mobile phone and बाकी और भी यहाँ पे कुछ information दिया हुआ है तो अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो वैसे कोई पढ़ता नहीं इतना so next आते है important point पे price so this software का जो आपका price है वो तीन section में divided है essentials, standard या फिर advanced तो तीनों का अलग-अलग price है यह आपको per year के recording भी मिल सकता है आप चाहो तो इसे lifetime के लिए भी buy कर सकते हो उसका आपका अलग price है तो आप चाहो तो 1 month plus lifetime अके लिए आप इसे buy कर सकते हो and yes एक important चीज क्योंकि recovery most of the time पे students ज्यादा करते है so students के लिए यहाँ पे special offer भी available है तो अगर आप student हो तो आपको special यहाँ पे 30% discount मिल सकता है इस software पे तो आप चाहो तो use कर सकते हो यह तो होगी आप buy करने का पर पहले यह तो check कर लो कि जो file आप recover करना चाहते हो तो क्या वो available है या नहीं तो जो मैंने अभी आपको बताया था free वाला part तो अगर आप चाहो तो इसका free version को भी download कर सकते हो 100 MB जिसमें आपको मिलता है तो आप products में जाओ and यहाँ पे data recovery for free का एक option है so आप बस इस software को एक बार download कर लो and एक बार install कर लो तो मेरे पास जो paid version है अभी तक मैंने उसे इस software से connect नहीं किया है वो मैं बाद में connect करूंगा तो अभी आप देख सकते हो यह मेरा free है जो मैंने direct software net से install किया था तो यह software में आपको बहुत सारा यहाँ पर option देखने को मिलेगा जैसे आप hard drive से चाहो recover कर सकते हो आपके पास अगर external drive है तो आप उससे भी recover कर सकते हो जैसे जो भी आपका pen drive या hard drive या जिस तरह की जो चीजे होंगी वो आपका इस external drive में आएगा उसके बाद आप चाहो तो recycle bin से कर सकते हो desktop से कर सकते हो या फिर यह सबसे important feature है select folder का तो आप चाहो तो आपके computer में जितना भी folder है आप उस particular folder को select करके आप scan कर सकते हो और यह feature बहुत important है because पूरे computer को scan करने में बहुत time लगता है अगर आपका किसी specific जगह से data delete हुआ है तो साथ ही नीचे में आपको यहां पर advance recovery का भी option देखने को मिलेगा advance recovery वह option है जो कि मैंने आपको थोड़ा देर पहले बताया था 3 तरह का price range में option था तो यह उन लोगों के लिए है कि अगर आपका कोई video जो है corrupt कर गया है अगर आप उसे repair करना चाहते हो तो for example कोई content creator है उन लोगों के लिए ज्यादा effective है तो इस तरह के methods है available and मैं recover करने के लिए जो use करूंगा वो है यह मेरा hard drive जो की WD का है और यह है मेरा pen drive तो इन दोनों से मैं try करूंग और recover करने के लिए और so करूंगा कि किस case में आपका recover हो सकता है कितना data recover हो सकता है and साथ ही कब-कब आपका recover होने में problem होगा so सबसे पहले हम लोग इस pen drive को plug-in करते हैं and इसे scan करने की कोशिश करते हैं so यह देख सकते हो यह मेरा pen drive है जो की पूरी तरह से खाली है इसमें कुछ भी नहीं है यह मैंने format किया था so क्योंकि मैंने बोला था कि latest file को आप recover कर सकते हो so let's try कि हम लोग को अभी file किसी को डाले और उसके आद फिर से format करके try करते हैं तो बस इसे copy करूंगा और इसमें जाकर paste so इस pen drive में सिर्फ यह एक file है जिसे भी मैं चाहूं तो delete कर सकता हूं pen drive को select करके हम लोग start करते हैं तो यह जो है scan होने लगा है और इसके लिए आपको कोई भी price pay नहीं करना है so उपर में यह पर % हो कर रहा है कि कितना % आपका scan हुआ है तो यह time लेगा because यह data recover करना है तो यह आपका time ले सकता है वो depend करता है कि आपका कितना data scan हो रहा है और कितना जादा बड़ा है आपका file so finally pendrive scan हो चुका है and total I think so करीब 20 minutes का time लगा है यह 32GB का pendrive था so इसके बाद आप यहां पर देख सकते हो कुछ important आपको instruction देखने को मिलेगा कि आप किस तरह से अपने system से file को ढूंड सकते हो तो वैसे कुछ इसमें rocket science नहीं है बस आप इसे बस यहां पर got it कर दो and यहां पर आपके pendrive में जितना भी data available है वो सारा का सारा आप यहां से देख सकते हो and इस button से आप चाहो तो navigate भी कर सकते हो अगला area में जैसे आप raw file को भी चाहो तो यहां पर check कर सकते हो जिसमें की file type से भी आप चाहो तो check कर सकते हो इसमें जाकर इसमें आप डेख सकते हो photos इसमें दिखा रहा है इतना है videos इतना है documents इतना है so इस तरह से आप multiple तरीके से आप जाकर आपको जो specific file चाहिए सकते हो कि कौन सा file preview हो रहा है तो आप जैसे ही file को click करोगे यहां पर side में आपको छोटा सा preview को option देखने को मिल जाएगा but अगर आप इसे double click करोगे तो यह आपका बड़े size में preview होगा यह photo अभी तक overwrite नहीं हुआ है आप चाहो तो इस photo को recover कर सकते हो यह मेरा ही photo है जो कि मेरा ही photo है obviously ओके इस तरह से आप photo को देखकर बाद में आप recover button पे click करके recover कर सकते हो रिकवरी स्टार्ट होने से पहले आपको अगर ध्यान हो तो मेरा pen drive बिल्कुल formatted था तो format करने के पहले यही सारा document जो था वो मेरे pen drive में safe था तो that's why यह सारा अभी भी available है क्योंकि उसके बाद वो data overwrite नहीं हुआ है तो अगर वो data overwrite नहीं हुआ तो वो अभी भी यहां पे मिल रहा है मुझे और मैं चाहूं तो इसे recover कर सकता हूं पर अब मैं आपको कुछ data डिखाता हूं जो की overwrite हो चुका है जो अब recover नहीं हो सकता है जैसे कि इसके पहले जो data available था अगर मैं file type में जा कि अगर मैं documents को search करता हूं so document में आप देख सकते हो कि यहां पे कुछ data available है जैसे कि यह 22nd March का data है तो अगर मैं इसे चाहूं recover करना तो इसको खोलने के बाद यहां पे देखने को मिलेगा unable to preview उसके बाद लिखा है this file may be corrupted cause of the following reason यहां पर सबसे पहला लिखा है data is overwritten so यह एक condition होता है जिसके कारण अगर आपका data overwrite हो गया मैंने starting में बताया था तो वो data आप recover नहीं कर सकते हो तो आप यहां पे चाहूं तो देख सकते हो यहां पे मेरा bing image भी available है so मैं चाहूं तो bing को भी recover कर सकता हूं मेरा पुराना photos को भी recover कर सकता हूं तो सबसे पहले आपको जो file recover करना है उस file को search कर लो यहां पे बहुत तरीका है जिससे कि आप अपने file को search कर सकते हो and search करने के बाद आप यहां पे recover button पे press करके recover कर सकते हो but before that क्योंकि मेरा paid version है तो मुझे यहां पे पहले sign in करना पड़ेगा तो पहले मैं इसे login करता हूं so यह देख सकते हो कि मैंने इसे login कर लिया है so अब मैं जो भी data चाहूं मैं recover कर सकता हूं so यह bing image मैंने अभी-भी delete किया था so इसे मैं यहां पे recover प्रेस करता हूं फिर यहां पे मुझे path देना है कि कहां पे recover करना है so मैं इसे desktop पे save करने जा रहा हूँ तो यह रहा मेरा desktop इसे मैंने click कर लिया है और बस मुझे recover button को press करना है so यह हो गया मेरा recover so यह folder automatically खुल चुका है तो इसके अंदर मेरा recover हुआ जो photo है यह already आ चुका है so similarly मुझे इस photo को भी recover करना है तो इस photo को भी मैं पहले select कर लूँगा और उसके बाद फिर मैं इसे recover button प्रेस करके मैं recover कर लूँगा same desktop पे ही तो यह भी मेरा recover हो जाएगा so इस थरह से हम लोग अपने data को recover कर सकते हैं बट अगर हम लोग किसी ऐसे data को recover करना चाहें जो data recover नहीं हो सकता है जैसे कि इस तरह का data so इसको recover करना possible नहीं है पर फिर भी let's try तो हम लोग यहाँ पर recover button तो प्रेस कर दिये so यह files support नहीं करता है तो क्योंकि यह file overwrite हो चुका है so यह file recover नहीं हो सकता है तो जो भी files मेरा delete हुआ है उसे मैं चाहूं तो वापस recover कर सकता हूं पर याद रखना जितना late करोगे file overwrite होने का chance उतना जादा होता है तो recover होना difficult हो जाएगा और most of the cases में impossible हो जाएगा तो इसी लिए कभी भी अगर data delete होता है फोरन उस device को use करना बंद कर दो and उसको use तभी करो अगर आपको recover करना है तो कुछ भी write करने की courses मत करो इस तरह से हम लोग recovery कर सकते हैं किसी भी software को use करके and definitely Wondershare उसमें से एक बहुत अच्छा option है because वो आपको low price में मिल जाता है as comparatively with student discount and of course thanks to Wondershare for providing me this license so that I can make this video for you so अगर आपके लिए ये वीडियो helpful रहा हो तो please like button दवाना मत भूलना and see you guys in next video so तब तक के लिए bye bye